तो भैया यहाँ पूरी दुनिया सिंघम अगेन में फंसी हुई थी, भूल भुलैया थ्री में फंसी हुई थी, अपकमिंग मूवीज में फंसी हुई थी। इवन भाईजान ने भी सबको एंगेज रखा हुआ था sikandar movie में, एटली कुमार की नेक्स्ट मूवी में। लेकिन आज साजिद नडियाडवाला का जब मैंने अकाउंट चेक करा, साजिद नडियाडवाला का जब मैंने अकाउंट चेक करा तो पता पड़ा ऑफिशियली kick 2 अनाउंस हो चुकी है। जी हाँ, जिसकी स्टार कास्ट में आप देखोगे none other than salman khan। इसके अलावा ये बात कही जा रही है कि इनके साथ जो अपोजिट हीरोइन होगी वो शायद तक समानता होगी। अब ये होगी या नहीं होगी मुझे भी नहीं पता, बट हाँ अभी रूमर्स जो है वो तो यही है। लेकिन आपके हिसाब से कौन सी हीरोइन अच्छी है आप मुझे बताओ। 2014 में आई थी kick का पहला पार्ट, जो कि रीमेक थी ravi teja की एक फिल्म का, जिसका नाम भी शायद kick ही था। आ, हाँ यार, टीवी पे तो हम लोग उसको भी kick नाम से देखते हैं। तो हाँ, अब बात करूं, अ, kick 2 के बारे में, तो साजिद नडियाडवाला ने ऑफिशियली अनाउंस कर दिया कि kick 2 रिलीज होने वाली है। वेल, मुझे इस बात का डर है कि ये फिल्म भी तो कहीं kick 2 जो साउथ की थी उसी का तो रीमेक नहीं है। स्टोरी के बारे में अभी कुछ भी नहीं कहा गया, बस इतना पता है कि भाईजान की एक और मूवी आने वाली है और भाईजान की एक और मूवी धमाल कमाल करने वाली है, क्योंकि भाईजान की 2025 में बैक टू बैक 3 मूवीज आने वाली है। लेकिन ये मूवी 2025 में आएगी या 2026 में, ये भी अभी तक ऑफिशियली अनाउंस नहीं किया गया। अभी सिर्फ एक ही बात पता पड़ी कि भैया kick 2 आने वाली है, अभी सिर्फ तरसो। जी हाँ, kick भाई पहली वाली की अगर मैं बात करूं जो कि 2014 में रिलीज हुई थी, उसकी स्टार कास्ट में थे none other than salman khan, इसके अलावा जैकलिन फर्नांडिस, इसके अलावा अर्चना पूरन सिंह और इसके अलावा हम सबके, अ, मतलब यूँ कहूँगा ऑल टाइम फेवरेट, अ, मिथुन दा और भी बहुत सारी स्टार कास्ट थी, लाइक जैसे रणदीप हुड्डा, नवाजुद्दीन सिद्दीकी। वेल, इस फिल्म में स्पेशली नवाजुद्दीन सिद्दीकी की बहुत ज़्यादा तारीफ हुई थी क्योंकि छोटा सा रोल था उनका, लेकिन बहुत ज़्यादा इंपैक्टफुल था। इसके अलावा बात करूँ salman khan की, तो वो पूरी फिल्म में बहुत अच्छे लगे थे। इवन उनके लुक्स, उनकी एक्टिंग, इवन, अ, उनके यूँ कहूँगा जो भी उनका मतलब कहते हैं ना एक चार्म वाला एक जो उनका फेस है, वो सब कुछ लोगों को बहुत अच्छा लगा था। रणदीप हुड्डा का एज अ पुलिस इंस्पेक्टर वाला रोल सबको अच्छा लगा था। जैकलिन फर्नांडिस भी इस फिल्म में बहुत क्यूट लगी थी। अर्चना पूरन सिंह का बहुत छोटा रोल था, लेकिन हाँ कॉमिक टाइमिंग के हिसाब से उनका रोल अच्छा था। मिथुन सर ने, मिथुन दा ने, अ, जो salman khan के फादर का रोल किया था वो बहुत अच्छे किया था, लाइक जैसे कूल फादर होता है ना वैसा रोल किया था। फिल्म जो थी वो सस्पेंस से भरी हुई थी, तो फिल्म देखकर सभी को बहुत मजा आया था और ये 2014 की बहुत बड़ी हिट साबित हुई थी। जी हाँ, ये बात बहुत कम लोगों को पता है कि kick मूवी जो पहली वाली थी ये 2014 की टॉप 3 मूवीज में से एक थी और ये, ये फिल्म उस साल में ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। kick 2 कब रिलीज होगी अभी ये नहीं पता पड़ा है, सिर्फ इस फिल्म का announcement आया है और salman khan का एक पोस्टर आया है जो कि, अ, kick 2 फिल्म के, अ, लिए ही शूट किया गया है। तो फिल्म कब आएगी, कैसी होगी, क्या होगी, वो तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन फिलहाल हम सब इतना ही कह सकते हैं कि भाईजान की अगर kick 2 आने वाली है तो बड़ी बड़ी फिल्मों का रिकॉर्ड तोड़ने वाली है। कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अपकमिंग जो मूवीज आने वाली है लाइक जैसे सेकंड पार्ट, थर्ड पार्ट, किसी किसी फिल्म का फोर्थ पार्ट, फिफ्थ पार्ट, ये फिल्म उन फिल्मों का भी रिकॉर्ड तोड़ेगी। आपको क्या लगता है भाईजान की kick 2 फिल्म कितना कलेक्शन कर पाएगी? 100 करोड़, 200 करोड़, 500 करोड़, 1000 करोड़, 2000 करोड़, 10,000 करोड़, 20,000 करोड़, 40,000 करोड़, 1 लाख करोड़, 2 लाख करोड़, इवन अब आप बता ही देना कितना कमाएगी, क्योंकि भाईजान की फिल्म है तो कुछ भी हो सकता है। वेल, तो मैं तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ kick 2 को लेकर। आप हो नहीं हो मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। इसके अलावा और कोई क्वेश्चन है तो पूछ लेना दोस्तों। फिलहाल कल चलता हूँ, दुआ में याद रखना। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।